दोनों ही प्रकार के शिक्षक अभ्यर्थियों ने एकजुट होकर एक संघ का निर्माण किया। हमारी मांग है कि जो 2016 की जो टेट परीक्षा आयोजित की गई थी उसमें स्पष्ट रूप से अंकित था कि ये जो परीक्षा है ये 2012 की शिक्षक नियुक्ति नियमावली के आधार पर ली जा रही है। सात साल बीच में कोई भी नियुक्ति हुई नहीं। 2013 का तो खैर एक दो चांस मिला भी था, लेकिन 2016 वाले को किसी भी नियुक्ति प्रक्रिया में कोई चांस नहीं मिला है। तो सात साल गुजरने के बाद अब जो सरकार है तैयारी कर रही है नया जो सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली का, जिसका हम लोग पुरजोर विरोध करते हैं, क्योंकि हम हमारा जो विज्ञापन था, एडवर्टाइजमेंट था, उसमें जो लिखा हुआ था हमें उसी आधार पर नियुक्ति चाहिए। अचानक से आप नियम में बदलाव करके हमें चपरासी के वेतनमान के साथ नए नियुक्ति नियमावली में नहीं ला सकते हैं। हम लोग इसका विरोध कर रहे हैं और सरकार से ये डिमांड करते हैं कि हमारा जो विज्ञापन में था उसी आधार पर, मेरिट लिस्ट के आधार पर सरकारी शिक्षक के पद पर सीधे नियुक्त करें।
अभी आप आए तो क्या आश्वासन मिला?
आश्वासन नहीं मिला कि महासचिव महोदय ने कहा कि अपनी ये जो बातें हमने रखी है यहाँ पर, इनको मुख्यमंत्री तक पहुँचाएंगे, सरकार तक पहुँचाएंगे और जो भी उनसे बन पाएगा प्रयास वो करेंगे। दूसरी बात एक और मैं नोटिस कराना चाहता हूँ, जो वर्तमान में सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली लाने जा रही है उसमें कुछ त्रुटियाँ ऐसी हैं जैसे उसमें आवेदन पूरे देश भर से मांगा गया है, यह झारखंडी भावना के खिलाफ है। दूसरी बात जो है कि साढ़े सात घंटा का जो एग्ज़ाम का प्रारूप है, मुझे नहीं लगता कि आईएएस के एग्ज़ाम में भी इतना लॉन्ग पीरियड होता है। तो ये दो तरह की है। तीसरी बात यह है कि सहायक आचार्य नियमावली में वेतनमान को घटाकर चपरासी वाला वेतनमान कर दिया गया है। मेरा सवाल है सरकार से कि किसी भी चीज़ के लिए अगर आर्थिक समस्या है राज्य में तो सिर्फ शिक्षक ही टारगेट क्यों, शिक्षा विभाग ही क्यों टारगेट? कम से कम डिफेंस, मेडिकल और शिक्षा, ये तीनों विभाग में सरकार को किसी भी प्रकार की कटौती नहीं करनी चाहिए। यही हालत अगर है तो सभी विभागों में एकरूपता होनी चाहिए। सभी विभागों में इसी तरह से सहायक आचार्य जैसे बहाली हो रही है तो सहायक विधायक, सहायक सांसद भी होना चाहिए। तो इस तरह का जो है दो तरफा व्यवहार सही नहीं है। मैं कुणाल दास, प्रदेश अध्यक्ष, पारा शिक्षक गैर पारा JTET सफल अभ्यर्थी संघ झारखंड।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।